नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sujeet Kumar incredible IAS academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो जो है एक बहुत ही स्पेशल वीडियो होने वाला है। स्क्रीन पे देखते ही समझ में आ गया होगा कि इस वीडियो में क्या मैं बताने वाला हूं। मैं Time-Table तो ज़रूर बताऊंगा और कैसे करना है पूरा फिगर के साथ में बताऊंगा, लेकिन इससे पहले जो है कुछ इसमें इंपॉर्टेंट बात है जो जानना जरूरी है, तभी टाइम मैनेजमेंट जब बोलूंगा कि किस तरीके से टाइम के अनुसार से आपको चलना है जिससे कि आसानी से आप IAS/SDM बन जाएंगे। आसानी से, आसानी शब्द यूज किया हूं, बन जाएंगे अगर ऐसे चलेंगे तो। दोस्तों, आपने कई बार अपनी लाइफ में देखे होंगे, ये topper की पढ़ लो, ऐसे आइंस्टाइन साहब बोले, ऐसे न्यूटन साहब बोले, ऐसे अब्दुल अब्दुल कलाम सर बोले, ऐसे सचिन तेंदुलकर सर बोले, ऐसे ये बोले। बहुत सारी फोटो के साथ में बहुत सारी वीडियो यूट्यूब पे है। मैं गलत नहीं कर रहा हूं, लेकिन कभी जिंदगी में आपने अपनी जिंदगी को क्या बोला, कभी सोचा? कभी आपकी जिंदगी आपको क्या बोलती है, कभी सुनने की कोशिश किया? कभी आपका बच्चा क्या आपसे डिमांड कर रहा है, आपका दिल का बच्चा, कभी उसे पूरा करने की कोशिश की है? आपकी आधी जिंदगी कट गई, क्या कभी सोचने की कोशिश की है कहां गई? इस आधी जिंदगी में हमने क्या किया? अगर एक इंसान भी अपनी आधी जिंदगी को ब्लॉकबस्टर बना दिया है तो आपको उतना हक बनता है, आप वो डिजर्व करते हैं कि आपकी जिंदगी भी ब्लॉकबस्टर बननी चाहिए, लेकिन नहीं बनी। क्यों? ऐसे हजारों सवाल हैं जो मैं करना शुरू करूंगा तो आपकी दिल धड़कन और जुबान खामोश हो जाएगी, जवाब ही नहीं मिलेगी आपको। मैं कोई भी बातें हवा हवाई वाली नहीं बोलता हूं, कोई साइंस की बातें नहीं बोलता हूं, मैं दिल की बातें बोलता हूं, खुद के एक्सपीरियंस से बोलता हूं। और यही वजह होता है कि आपके दिल में वो बात जाके उतरती है, क्योंकि मुझे लंबी चौड़ी बातें समझ में आती नहीं है और फिर बोल भी नहीं पाता हूं आपसे। सिंपल बातें समझता हूं, सिंपल बातें आपके सामने रखता हूं। और आज की एक चैलेंजिंग थी, बहुत सारे स्टूडेंट ने कहा कि सर सब ये बताते हैं वो बताते हैं, topper की कहानी, ये कहानी, वैसे पढ़ते थे, तीन बातें सीख लो, चार बातें सीख लो, ऐसे वैसे, पता नहीं हजारों वीडियो है, लेकिन कोई ऐसी वीडियो में ये नहीं बताता है कि कौन से टाइमिंग में क्या पढ़ा जाए, कौन सा वैसा टाइमिंग होना चाहिए एक एकदम परफेक्शन के साथ में, जो कि यूनिवर्सल Time-Table होना चाहिए, जिसको पकड़ के कोई भी इंसान सक्सेस के पास पहुंच सकता है। वो एक Time-Table है, मैंने निकाला हूं। और मैं जो ड्रीम 50, जिसमें 50 हिंदुस्तान की सबसे गरीब लड़की जो या तो कूड़ा चुनती है या फिर रेड़ी पे काम करती है, ठेले वाले, रिक्शे वाले, धोबी वाले की जो छोटी छोटी बच, मतलब पढ़ने वाली बच्चियां हैं जो ग्रेजुएशन में है, उन सबको अपने पास में रख के जो मैं कर सकता हूं मेहनत कर रहा हूं। बताने का सीधा सा ये मतलब है कि उनको जैसे पढ़ा रहा हूं, उनको जैसे उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस बूम होते जा रहा है, उसके एक्सपीरियंस पे आज मैं आपको Time-Table बताने वाला हूं। और ये सुनने के बाद में आपको लगेगा सर ये तो मैं जानता था या मैं ये जानती थी। अरे जानती थी, यूज क्यों नहीं की?
क्यों नहीं यूज की? इसलिए यूज नहीं की क्योंकि ये तो बड़ा सिंपल है सर। अरे जो सिंपल है ना वही सक्सेस है। हाई फाई वाले तो ऐसे ही बाहर में घूमते रह जाते कोट पैंट पहन के, सच बता रहा हूं। और जो सिंपल है वो SDM की कुर्सी पे, IAS की कुर्सी पे बैठ के पूरे जिला का मालिक बन के पूरे जिला को घुमा रहा है अपने हाथों से, और आप अपने घर में घूम रहे हो खुद की नजरों में। दोस्तों बहुत सारी बातें बताना है, लेकिन इससे पहले एक छोटी सी कहानी हो जाए, क्योंकि ये वीडियो मैं अपनी लाइफ का बेस्ट वीडियो आपके सामने बनाने की कोशिश कर रहा हूं। एक कहानी सुनते हैं। कभी किसी वीडियो में आपको कहानी नहीं बताऊं, लेकिन इस वीडियो में मुझे लगा ये कहानी इंक्लूड कर दूं तो ये वीडियो चार चांद लगा देगी आपकी जिंदगी में। ऐसे ही जब तैयारी के दरमियान हम तैयारी कर रहे थे तो करते करते एक लम्हा ऐसा आ गया जब पता चल गया कि अब सक्सेस हमसे बहुत दूर चली जा चुकी है, तो शायद अब समय देना बेवकूफ़ियों से भरा होगा, या तो फिर हम उस मोड में, उस जोन में चल जा चुके हैं जहां पे अब मुझे ऐसी जिंदगी जीना अच्छा लगने लग गया है कि पापा के पैसे पे एटीएम से पर महीने कार्ड डालूं, पैसा निकालूं और पटना, मुखर्जी नगर, प्रयागराज में मजे लूटूं। ये चीज दिमाग में फिट हो गई थी। अचानक जब मैं घर आया तो अचानक एक दिन बैठ के, कुछ ऐसी घर में कंडीशन थी जो भी थी एक्स वाई जेड, मैं बैठ के खा रहा था तो पापा आए, बड़ी अजीब नज़र से देख रहे थे। खाना बड़ी अच्छी थी, शानदार खाना थी, दिल में थोड़ी सी दर्द तो थी, सक्सेस नहीं मिल पाई। मम्मी बैठी हुई थी बेचारी, करती तो क्या करती, लेकिन नज़रों में तो गुनाहगार बना हुआ था मैं। ये मुझे समझ में अच्छे तरीके से आ रहा था। और एक शब्द यूज हुआ था, बोया पेड़ बबूल का आम कहां से पाए। ये वर्ड जो है ना, एक छोटी सी वर्ड है, लेकिन अगर माँ बाप बोल देना, साला अंदर से दिल टूट जाता, यार ये क्या हो गया। अगर रोना नहीं भी चाहो ना, फिर भी आंखों में आंसू आ जाती है। आप कभी सोच लेना कि अगर किसी के माँ बाप ये बात बोल दें, यानी क्या हमने जब लाया ही जमीन पे नाकामयाब इंसान को, नाकामयाब औलाद को पैदा किया हूं, तो वो सक्सेस कैसे हो सकता है? कहने का सीधा ये मतलब इसका होता है। ठीक है, बैठा हुआ दो खिलाओ, आधी उम्र तो गुजर गई है साहब की, जितना खिला सकते हो खिलाओ, अपने पैर पे तो खड़ा रहना ही नहीं है। सेम लैंग्वेज यूज कर रहा हूं जो उस समय बोला गया था, मुझे बुरा नहीं लगा था उस टाइम। वो रात, वो लम्हा बहुत अंदर से टूटा हुआ था, लेकिन सच बता रहा हूं, इस कहानी के अंदर बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा आपको। मैं खाना तो खा रहा था, लेकिन अंदर से पहली बार जिंदगी में ऐसा था कि आंसू की धारा निकल रही थी। और जब भी आप कभी रोइएगा और खाना अगर आपको मिल जाए तो आप खाना नहीं खा सकते, लेकिन फिर भी हम खाना खा रहे थे, ये सोच के कि रोता हुआ इंसान जब खाना खाता है तो उसकी जिंदगी कैसी होती है, ये फील करने की कोशिश कर रहा था। क्योंकि थोड़ा सा सोचता हूं ज्यादा खुद की जिंदगी के बारे में, तो ये फील कर रहा था और खाना मैं खा रहा था, लेकिन आंख से आंसू रुक नहीं रही थी और दिमाग के अंदर वो पापा वाली बातें, बोया पेड़ बबूल का आम कहां से पाए।
आराम से हो गया। तो शायद कहीं ना कहीं हर घर में यही कहानी है। अगर आप अनसक्सेस हो ना तो याद रखना, पापा बोले या ना बोले, सबके पापा यही बात बोलते हैं, सबकी मां यही बात बोलती है। हम वो गधे हैं या वो ना समझ है जो कहीं ना कहीं प्यार में डूब के ये सोचते हैं कि हमारे पापा मम्मी हमसे मोहब्बत करते हैं। अरे नहीं, नहीं मोहब्बत करते हैं, क्योंकि दुनिया का डिमांड है, और ये सच भी है, मैं सच मानता हूं कि जो सक्सेस है दुनिया उसी के पीछे दीवानगी पैदा करती है। युगों युगों से आ रहा, सिंधु घाटी सभ्यता से ही अगर लेके उठाओ 21वीं सदी तक, जो सक्सेस है उसी के पीछे लोग दीवानगी पैदा करते हैं। कहानी को पकड़ना किस तरीके से मुड़ रहा। उसके बाद मैंने खाना वाना खा लिया, उसके बाद खा गया, जो था होने का वो तो हो ही गया। मैं बस सोच रहा था जो लिखा था भाग ने विधाता ने वो तो मेरे साथ हो गया। गुस्सा थी, क्रोध थी, दर्द थी, खामोशी थी। बस उठने वक्त यही बोला कि मम्मी ये बात तो तुम बहुत पहले जान रही थी ना, जब एक साल में नहीं मेरा हुआ कुछ भी, प्रीलिम्स हुआ, मेंस क्वालिफाई नहीं किया, दूसरी बार प्रीलिम्स भी नहीं हुआ। दुख हो रहा था क्योंकि मैं आपसे लोग से झूठ कभी नहीं बोला हूं जिंदगी में। आप काश उसी वक्त ये बात बता दी होती ना, तो शायद ये वक्त मुझे देखने को नहीं मिलता। शायद ये वीडियो में उस माँ बाप के लिए भी मैसेज है कि जो भी आपके दिल में आता है ना, अपने बच्चों को बोलिए। हमेशा ये जरूरी नहीं कि मिठाई बोलिए। आप माँ बाप हैं, आपने औलाद को पैदा किया है, कड़वी बातें बोलिए, क्योंकि माँ बाप का फर्ज होता है कि बच्चों से कड़वी बातें बोले। मीठी बात तो ये दुनिया बर्बाद करने के लिए बोल ही रही है, उसके लिए आपकी कोई जगह ही नहीं है। कड़वी बातें बोलिए, बच्चे को सही जगह पे ले जाइए। उस दिन समझ में आ गया कि सब घर में कहीं ना कहीं जो औलाद अनसक्सेस है उसके माँ बाप यही सोचते हैं और यही बोलते हैं। आप लाख अपने दिल को मना लो, सुजीत सर ऐसा बात नहीं है, मेरे घर में ऐसा नहीं है। एक बार कभी पापा को अपने सर पे हाथ रख के कसम खाने कहना और कहना कि पापा जो ये सुजीत सर बोल रहे हैं क्या आप ये सोचते हो और ये सही है? अगर पापा ना बोल दे तो मेरा नाम मिटा देना, गारंटी। ये आपको डेमो दिया हूं, अगर मेरी बात नहीं पता लगे तो। चलिए आते हैं अपने कामों पे। सबसे पहले लौट के Time-Table बनाने के लिए दो बात को ध्यान रखना होगा। वो दोनों बात कौन है? एक तो है कि लॉन्ग टर्म गोल होना जरूरी है, ध्यान रखिएगा, और दूसरा है शॉर्ट टर्म गोल होना जरूरी है। लॉन्ग टर्म का मतलब है कि जैसे ही आप तैयारी करने के लिए शुरू किए हैं, एकदम मेरी बात को बारीकी से पकड़िएगा कि आपका टारगेट है कि मुझे IAS बनना है या SDM बनना, जो भी बनना है, अब आप टाइम फिट कर दीजिए कि कितने साल में आपको बनना है।
दीवार पे बहुत हुआ मजाक, अब सब कुछ हटाइए कि मुझे ये अचीवमेंट करना है, मुझे IAS बनना, मुझे SDM बनना, मुझे बीडीओ बनना, मुझे डीएसपी बनना। बंद कीजिए तमाशा। डेट लिखिए उस पर कि कौन से साल में आपको सिलेक्शन लेना है। अब ये जो हुआ, ये आपका लॉन्ग टर्म विजन हुआ, गोल हुआ कि मुझे जो है 2021 में किसी भी हालत में SDM की कुर्सी पे बैठना है तो बैठना है, जिसको जो उखाड़ना उखाड़ ले। ये आपका हुआ लॉन्ग टर्म गोल। अब आता दूसरी टर्म कि शॉर्ट टर्म गोल क्या हुआ कि जो अभी इस वक्त इस लम्हे में आप पढ़ रहे हैं उसको सही मुकाम तक पहुंचाइए। मान लीजिए कि अभी जो है आप सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ रहे हैं, सपोज कीजिए हिस्ट्री का, तो जब आप पढ़ने के लिए बैठ गए हैं तो उसको इस तरीके से पढ़िए और इतनी ताकत लगा के पढ़िए, इतनी एनर्जी लगा के पढ़िए, इतनी कंसंट्रेशन के साथ में पढ़िए कि सिंधु घाटी सभ्यता से अगर कहीं से भी कोई भी कोई क्वेश्चन पूछे तो दुनिया में किसी का गलती हो तो हो, आपका गलती नहीं होना चाहिए। यह हुआ शॉर्ट टर्म गोल, जो छोटे छोटे पार्ट में उसको अचीव करना। यही छोटा छोटा एक दिन जो है लॉन्ग टर्म के गोल में जो है जाके बंध जाएगी। इसके पीछे बहुत रातें कुर्बान होगी, लेकिन उसी रात में एक ऐसा लम्हा, एक ऐसी रात आएगी जो आपको सक्सेस कर देगी दुनिया के सामने। यह होना बहुत जरूरी है। दूसरी बात बताया हूं कि जो टाइम वेस्ट होता है वो सबका होता है। topper लोग जो होते हैं, topper तो कुछ भी नहीं होता यार, सक्सेस कर गए तो topper, उसको लोग बस नाम एक तमगा दे देते हैं। topper कुछ नहीं होते, आप ही topper हैं। आज आप नहीं सक्सेस हैं इसलिए आपका सिंपल कोई दुनिया नाम, नाम नहीं जान रही है। कल जैसे ही सिलेक्शन लीजिएगा, रैंक लीजिएगा, आप भी topper आ जाइएगा। तो topper कुछ भी नहीं होता है। तो topper भी जो होते हैं उनका टाइम वेस्ट होता है, लेकिन वो कौन सा ऐसा काम करते हैं जो टाइम वेस्ट करने के बाद भी वो सक्सेस कर जाते हैं और हम टाइम वेस्ट करने के बाद भी प्रीलिम्स क्वालिफाई नहीं कर पाते। क्यों? ऐसे हजारों सवाल हैं जिसके जवाब ढूंढते ढूंढते आप खुद एक जवाब बन जाओगे, लेकिन आपसे सही जवाब नहीं मिल पाएगा। इसके पीछे जो कि पिछली वीडियो में बताया था, Continuity और Revision, ये इसको नहीं छोड़ते हैं किसी भी हालत में। ये कोई काम भी कर रहे होते हैं लेकिन इनके दिमाग में वो पढ़ाई ही घूमते रहती है, और आप में ऐसा नहीं होता। आप सबको पकड़ते हैं लेकिन आप कभी भी Continuity Revision को नहीं पकड़ते हैं। और ये क्या topper क्या करते हैं, सबको छोड़ते हैं लेकिन Continuity Revision को कभी भी नहीं छोड़ते हैं। और आप सबको पकड़ते हैं, इस दोनों को छोड़ देते हैं, इसलिए आप सक्सेस नहीं होते हैं। आपके पास में सिर्फ आज है और कोई लम्हा नहीं है। यह दिमाग में आपको फिट करना होगा, सिर्फ आज है। इसी आज में आपको जो कुछ भी करना है, अपने सपने को हकीकत में बदलना है, क्योंकि कल आपके पास में वक्त नहीं है, कोई नहीं जानता। इस बात को पकड़ो, अंदर तक ले जाने दो। आज ना तो कोई दोस्त है, ना तो कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है, ना तो कोई मूवी है, ना कोई नशा है, सबकी सब समय की बर्बादी है। यहां कोई कुछ भी आपको नहीं दे सकता आपकी जिंदगी में, सब कुछ जो है कहीं ना कहीं बर्बादी है।
सब कुछ कहीं ना कहीं बर्बादी है और लोग कर रहे हैं। आपकी खुद की ईमानदारी से मेहनत की हुई ही आपको उस मंजिल की ओर पहुंचा देगा। जब तक आप खुद जलोगे नहीं तब तक इस दुनिया को प्रकाश कभी दे ही नहीं सकते हो। और आपको जलना होगा। अगर जलने से डर लगता है तो बंद करो ये तमाशा, बंद करो मुखर्जी नगर में समय बर्बाद करना, प्रयागराज में समय बर्बाद करना और पटना में बर्बाद करना। अपने घर चले आओ। सच्ची बात बता रहा हूं, कर भी है लेकिन दिल की बात है। तीन चीज से कभी कंप्रोमाइज मत करना। नेक्स्ट जो है, कभी भी कंप्रोमाइज मत करना। एक पहला जो है नींद, इससे कंप्रोमाइज कभी मत करना। दूसरा जो है, जब भी कोई प्रॉब्लम आए, जब भी कोई टेंशन होना शुरू करे तो उसके लिए थोड़ा सा वक्त निकाल के इसको थोड़ा सा रिलीफ करने की कोशिश करना। और तीसरा, टाइम के अनुसार नहीं, काम के अनुसार Time-Table बनाइए। याद रखना, टाइम के अनुसार आपको Time-Table नहीं बनाना है, बल्कि काम के अनुसार Time-Table बनाना है। एक बात आज एक नई बात है, इसको सीख लीजिए। अब जो नींद होती है, नींद बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जैसे आप मोबाइल जो है डिस्चार्ज हो जाता है तो इसके लिए क्या करते हैं आप, चार्ज लगाते हैं, फिर से बैटरी फुल हो जाता है। वहां बैटरी फुल होता है और यहां पे आपका माइंड कूल होता है जब आप सोते हैं तो। और ये सोना बहुत नीड है। अगर इसमें अगर आप किसी भी तरीके की कोई हरकत करते हैं तो आप कहीं ना कहीं अनसक्सेस की ओर भाग रहे हैं। टेंशन हटाने के लिए आप गाना सुन लीजिए, कुछ थोड़ा देर सोशल मीडिया यूज कर लीजिए, गेम खेल लीजिए, यही सब करके अपना थोड़ा सा स्ट्रेस को फ्री रखिए, मतलब माइंड को एकदम कूल बना के रखिए। टाइम के अनुसार नहीं, काम के अनुसार Time-Table फिट कीजिए कि कौन सा काम कब करना है, उसके लिए कौन सा टाइम फिट करना है, वो काम बताएगा वो टाइम को, ये नहीं कि टाइम बताएगा काम को, फिर ये गलत है, तब फिर आप सक्सेस नहीं कर पाइएगा। कैसे, अभी नीचे आपको बताते हैं, एक एक बात को अच्छे तरीके से बताने की कोशिश करते हैं। अब सबसे बड़ी चीज होती है, जो दो चीज होती है उसका ध्यान रखा जाए, बहुत इंपॉर्टेंट बात अभी बोल रहा हूं, दो चीज का अपनी जिंदगी में हमेशा ध्यान रखना। पहला कि टाइम मैनेजमेंट कैसे करें और दूसरा पहले कौन सा काम करें। टाइम मैनेजमेंट करने का आपको एक ट्रिक बताता हूं। जैसे कि आप खाना खा रहे हैं या आप खाना बना रहे हैं, खाना खा रहे हैं तो वहां पे आप मेरी वीडियो स्टार्ट कर दीजिए, सुनिए। खाना बना रहे हैं, आजकल तो ब्लूटूथ का जमाना आ गया है, या फिर लाउड स्पीकर ही ऑन कर लीजिए, जैसे कर सकते हैं आप कीजिए। खाना बनाने वक्त कम से कम एक घंटा तो खाना बनाने में जरूर लगता है, उस टाइम हमारी वीडियो सुनिए, काम कीजिए, वहां पे अपने शारीरिक काम, अपने काम कीजिए जो जिस समय काम कर रहे हैं, लेकिन आपका मेंटली जो है पूरे तरीके से IAS/SDM के ऊपर रहना चाहिए कि वहां क्या करना है, पूरा दिमाग को सिर्फ उसी के ऊपर लगाना है और कहीं नहीं। नहाने वक्त भी आपका आधा घंटा निकल ही जाता है, उससे कम नहीं निकलता है। लड़के हैं तो 20 मिनट जरूर, लड़कियां तो घंटों निकलती है, उस टाइम भी मेरा वीडियो चला लीजिए।
वहां भी आप टाइम को चुरा सकते हैं। किसी को कॉल कर रहे हैं, चाहे बॉयफ्रेंड है या गर्लफ्रेंड, ठीक है, अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन वहां अब जो चर्चा होनी चाहिए, कैसी हो, क्या खाई हो, कौन सा गाना अच्छा लगता है, कौन सा फूल अच्छा लगता है, तुम्हारे बिना जी नहीं सकता हूं, तुम्हारे बिना मर नहीं सकता हूं, क्यों बकवास कर रहे हो? सामने वाले को बेवकूफ बना रहे हो या सामने वाली तुम्हें बेवकूफ समझ रही है? ये दोनों डिसाइड बात आज आपको करना है, मुझे नहीं करना है। अब जो बात करना है, क्या करना है सर आप बताइए? कुछ नहीं, आज सिंधु घाटी सभ्यता देखी, सुजीत सर का वीडियो, अब आज क्या है, चर्चा उसी पे करते, उसी को समझाइए ताकि वहां से कुछ पॉइंट मिले। और समझाने से क्या होगा, आपका रिवीजन भी हो गया, गर्लफ्रेंड से बात भी आप कर लिए, बॉयफ्रेंड से बात भी आपका हो गया, तो उसकी मीठी बातें भी आपको सुनने के लिए मिल गया इस कान को, और आपके काम के काम भी हो गए। नेक्स्ट जो है, सबसे पहले कौन सा काम करें, जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण विषय है और जो कठिन है, उसी को सबसे पहले आपको चूज करना होगा, क्योंकि ये जो है आपकी नीड है। आइए देखते हैं Time-Table किस तरीके से आपको बनाया जाए। हम लोग ड्रीम 50 में जो Time-Table बनाए हुए हैं, जो अपने बच्चों को देते हैं, उसी को आपको चर्चा करते हैं। सबसे पहले आपको 4 बजे जगना होगा, कंप्रोमाइज तो करना पड़ेगा। सर हम रात में जो है ना अच्छे तरीके से पढ़ते हैं, क्यों बेवकूफ बनाती हो, बेवकूफ समझती हो क्या? रात में 10 अगर लेके चलूं तो 10 में एक स्टूडेंट भी अच्छे से नहीं पढ़ता, और 100 अगर लेके चलूं तो उसमें मुश्किल से 5-6 लोग होते हैं जो अच्छे तरीके से पढ़ते हैं, बाकी का 95 का हालत खराब रहता है। रात में पढ़ते नहीं है, रात में बातें होती है, क्योंकि रात में शांत होता है, सब कोई सोया होता है, आसानी से या तो व्हाट्सएप पे चैट होते रहता है या कॉलिंग होके कैसी हो क्या हो, आज तुम्हारे बिना नींद नहीं आई है, पता नहीं क्यों अजीब अजीब ख्याल सी आती है। अरे वाह, अजीब अजीब ख्याल आती है। IAS/SDM की ख्याल कहाँ गई, तेल लेने गई है क्या? और जब माँ बाप पूछेंगे तो क्या जवाब दोगे? जरा सोचे हो कभी? समाज पूछेगा तो क्या जवाब दोगे? ये देश पूछेगा तुमने क्या किया आधी जिंदगी, क्या जवाब दोगे? है जवाब आपके पास में? अगर जवाब है तो फिर जहां काम कर रहे हो आप गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में टाइम व्यतीत कर सकते हैं, आपका हक बनता है। तो सबसे पहले 4 बजे आपको उठना ही उठना हो, क्योंकि जो सूरज को जगाता है ना वही सक्सेस है, और जिसे सूरज जगाता है वो जिंदगी में बंदा सक्सेस नहीं कर सकता। एक्सेप्शन पर्सन छोड़ दीजिए। इसलिए 4 से 5 आपको फट से समसामयिकी को ध्यान रखना होगा, क्योंकि आपका प्रीलिम्स में भी बहुत बड़ा एक योगदान करता है, मेंस में भी और इंटरव्यू में भी। तो प्रीलिम्स के लिए भी, मेंस के लिए भी और इंटरव्यू के लिए भी आपका समसामयिकी करंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। 4 से 5:30 आपको पढ़ना होगा एनी how. आधा घंटा जो बचेगा उसको क्या है, जो समसामयिकी पढ़े हैं उसको खुद से बिना देखे हुए तेजी से कॉपी में लिखने की कोशिश कीजिए। 6 से 8 के टाइम जो है आप बनाइए आधुनिक भारत पढ़ने का, क्योंकि यहां से भी ज्यादा क्वेश्चन बनता है। अगर इस दोनों सेक्शन से आपका सारे क्वेश्चन सही होते हैं तो आप करीब करीब 50 से 60% नंबर तो आप ले आ चुके हैं।
बचा हुआ है सिर्फ थर्टी परसेंट, जिसमें ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी, ये सबको आप ले लीजिए, आसानी से आप सिलेक्शन कर लीजिएगा। सिलेक्शन कहाँ नहीं है आपका बताइए तो, आप सही तरीके से पढ़िए तो सही। आठ से नौ जो बचा हुआ टाइमिंग है उसमें समाचार पत्र आपको पढ़ना, ये जो मैं दूंगा मैं अपने बच्चों को देता हूं, अगर आपको भी चाहिए तो आपको भी मैं दे दूंगा। आठ से नौ वो इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर मैं देता हूं, जिसमें एक घंटा उसे टाइम देता हूं, जिसमें यह रहता है कि दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण रहता है, उसके पहले पेज और अंतिम पेज को अच्छे से पढ़ना है और एडिटोरियल वाले पेज को एक एक बात को अच्छे से पढ़ना है और अंडरलाइन करते हुए पढ़ना है। और शाम के टाइम में इसको कटिंग करके कूड़ा बना के अपने पास में नहीं रखना है, बल्कि शाम के टाइम में एक बार जो अंडरलाइन किए हुए हैं न्यूज़पेपर में उसको एक बार पढ़ के फिर इसको फेंक देना, फिर कोई जरूरत नहीं है। नौ से दस जो है आपका खाना बनाने का टाइम है, आसानी से आप खाना बनाइए। उसके बाद जब फ्रेश होते हैं तब आता है बायोलॉजी का काम, क्योंकि बायोलॉजी का भी एक पोर्शन है जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछता है। तो आप ग्यारह से एक, दो घंटे का पूरे तरीके से आपको टाइमिंग लेके, मैंने आपको बताया था एक वीडियो में जिसमें बताया था कि दो घंटे आपको कंसंट्रेशन के साथ में बैठना होगा, क्योंकि दो घंटे का आपका इम्तिहान होता है, हर इम्तिहान दो घंटे का होता है। तो दो घंटे में आपको जीव विज्ञान को अच्छे तरीके से, बेहतरीन तरीके से आपको पढ़ना होगा। उसके बाद तीन से पांच जो बचेगा टाइम, इसमें लूसेंट पढ़ना। तो लूसेंट में क्या पढ़ना सर? लूसेंट में सिर्फ ये दो घंटे में जीव विज्ञान जो कहीं से भी आप पढ़े हो और हिस्ट्री जो मैंने आपको दिया हूं, सारा नोट्स प्रोवाइड करवाया हूं, इसका आपको क्या करना होगा, लूसेंट में पढ़ना होगा। एक घंटा इतिहास को और एक घंटा जीव विज्ञान को देना। इससे क्या होगा, पूरे तरीके से जो विजन है आपका क्लियर हो जाएगा और प्रीलिम्स का रिजल्ट कभी भी जिंदगी में नहीं रुकेगा। छह से सात घूमना है, जो कि हेल्थ के लिए अच्छा होता है। घूमना है लेकिन दिमाग को मत घुमाना है, दिमाग को पूरे IAS/SDM की ओर से घूमते लेके जाना है कि आज हमने क्या लूसेंट में पढ़ा, एक बार रिकॉल करने की कोशिश कीजिए। मेहनत है लेकिन धीरे धीरे जब आदत हो जाएगी तो आपको मजा आना लगेगा, पूरी तरीके से मस्त लगेगा। नौ से दस जो है समाचार सुनना है और वो भी राज्यसभा से। आपको लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, आपको हर दिन समाचार सुनना। ये समाचार किस लिए इंपॉर्टेंट है, एक तो न्यूज के लहजे से और दूसरा यहां से जो है ज्यादा से ज्यादा शब्दों का कंटेंट आप पकड़ पाइएगा, ज्यादा से ज्यादा जो है इसमें समझिएगा कि किस तरीके से सामने वाला बोल रहा है। तो यहां से आपको क्या है, बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। दस से चार जो है आपका सोने का टाइम मैंने बना दिया हूं, जिसमें टोटल छह घंटे हैं। छह घंटे आपको सोना नीड है। इसके साथ में जो है आपका टेस्ट उत्तर लेखन शैली जो है समय मैं खुद डिसाइड करने के बाद आपको बता दूंगा और कोई सुझाव होगा तो आप दे सकते हैं। तो यही एक Time-Table है जो एक ऐसा परफेक्शन के साथ में Time-Table है, अगर इसको फॉलो कीजिएगा तो आप भी topper बन जाइएगा। सच्ची बता रहा हूं, दिल से बता रहा हूं, आत्मा से बता रहा हूं। ये अलग बात है कभी इस Time-Table को किसी और बच्चे को आप नहीं बता पाइएगा, क्योंकि ये Time-Table जो है बड़ा सिंपल है और आप जब टॉप बन जाइएगा तो सिंपल बात थोड़ी बोलिएगा। आपसे उम्मीद है, लाखों की भीड़ है कि अभी आज आए हैं, ये सर आए हैं तो ये तो कुछ बड़ी अच्छी बात बोलेंगे, और वही अच्छी बात फिर से न जाने लाखों युवाओं की सपने मर जाएंगे। लेकिन इस Time-Table को फॉलो कीजिए, आपके सपने हमेशा जिंदा रहेंगे।
आपको सिलेक्शन होने से आप खुद भी नहीं रोक पाइएगा, सच्ची बता रहा हूं। इस वीडियो की हर एक बात को अंदर ले जाइए, आपको सक्सेस होने से कोई अगर रोक ले तो आप हमें कहिएगा। हाँ, यहाँ सब्जेक्ट बदलते रहिएगा, Time-Table यही है। अभी आधुनिक भारत पढ़ रहे हैं, उसके बाद यहाँ पे ज्योग्राफी डाल दीजिएगा, यहाँ पे पॉलिटी डाल दीजिएगा, यहाँ पे इकोनॉमी डाल दीजिएगा, और उसी तरीके से यहाँ भी आप चेंज करते रहिएगा। और लूसेंट में भी यहाँ पे चेंज कीजिएगा, जहाँ इतिहास अभी पढ़े तो इतिहास को रखें, वो जीव विज्ञान। जब यहाँ ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो यहाँ पे ज्योग्राफी डाल दीजिएगा, और जब यहाँ पे मान लीजिए पॉलिटी पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे पॉलिटी एक घंटे का टाइम दे दीजिएगा। यही Time-Table रखिए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। जहां कहिए मैं लिखने के लिए तैयार हूं, वरना जैसे कर रहे हैं करते रहिए, मेरा क्या काम, मेरा तो वक्त गया, आपका अब शुरू होता। कैसा लगा वीडियो हमें जरूर बताइएगा, और हाँ, इसमें कौन सी ऐसी बात थी जो सच में लगा कि हाँ कुछ नया सीखने के लिए आज हमें मिला, हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, हम ज़रूर उसका जवाब देंगे। और हो सके तो इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you, नमस्कार।